आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel mom dad and baby में। और आज हम लोग बात करने वाले हैं घर पर khatna कैसे किया जाता है, यानी कि हजाम क्या-क्या प्रोसेस करता है। जिस भी बच्चे का khatna किया जाता है उससे पहले उसे अच्छे से नहलाया जाता है, अच्छे कपड़े पहनाए जाते हैं, नए कपड़े पहनाए जाते हैं, फूलों की माला पहनाई जाती है और घर में एक छोटी सी पार्टी रखी जाती है। बहुत से लोग बड़ी पार्टी करते हैं, बहुत से लोग छोटे पार्टी करते हैं, लेकिन पार्टी करीब करीब सारे लोग करते हैं खतने की खुशी में। khatna को मुस्लिम में काफ़ी ज़्यादा महत्व दिया जाता है। और भी बहुत सारे समुदाय हैं जो khatna करते हैं, लेकिन मुस्लिम समाज में ये काफ़ी ज़्यादा होता है। काफ़ी ज़्यादा क्या मतलब हर मुस्लिम करते हैं khatna बॉयज़ के। अब बात करते हैं khatna होता कैसे है। khatna करने के लिए हजाम आता है, जिसे नाई कहते हैं। हजाम आता है और फिर उसे लिंग की चमड़ी को पकड़ के आ, कट कर देता है, क्लिप लगा के, आगे की चमड़ी को खींच के क्लिप लगा के और उसे एक झटके में कट कर दिया जाता है। और फिर एक तीली होती है, उससे मोड़ कर उस चमड़ी को मोड़ दिया जाता है और वहाँ पर राख भर दिया जाता है। ये प्रोसेस होता है खतने का। अब रहा कि khatna कितने दिन में ठीक होता है, तो khatna ठीक होने में टाइम लगता है। अगर ghar me khatna किया जा रहा है और बच्चे का khatna है, क्योंकि मुस्लिम में बच्चों का ही khatna किया जाता है, छोटे बच्चों का एक दो साल या तीन साल, पाँच साल, आठ साल, इससे ज़्यादा बड़े बच्चे हो जाने के बाद वो डॉक्टर के पास कराना पड़ता है। ऐसे भी मेरी सलाह तो यही होती है हमेशा कि चाहे बच्चा एक साल का हो, चाहे दस साल का हो, चाहे किसी को यंग एज में अगर khatna कराना पड़े तो भी वो हमेशा डॉक्टर के पास जाके कराए, क्योंकि दर्द नहीं होगा, खून नहीं बहेगा, तो काफ़ी अच्छा लगेगा कि इतनी परेशानी नहीं होगी। और डॉक्टर कुछ खाने को मेडिसिन भी दे देते हैं तो दर्द भी नहीं होता, काफ़ी अच्छा लगता है। तो ये बहुत बेहतर होता है डॉक्टर के पास जाकर करवाना। बाकी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो घर पर ही करवाना ज़्यादा अच्छा समझते हैं। बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं घर पर करवाने के। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पैसों की कमी होने की वजह से भी लोग घर पे करवा देते हैं, क्योंकि घर पे करवाने पे पैसों की बचत हो जाती है। जो हजाम होता है वो कम पैसे लेता है और जो हम लोग डॉक्टर के पास जाकर करवाते हैं वहाँ पैसे थोड़े ज़्यादा लग जाते हैं। तो पैसों की वजह से भी बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो डॉक्टर के पास जाकर करवाना पसंद नहीं करते हैं। लेकिन अगर आपके बच्चे की बात है, आपके बच्चे को ज़्यादा तकलीफ़ हो रहा है, तो थोड़ा पैसा ही सही, लेकिन बच्चे को तकलीफ़ ना दें और डॉक्टर के पास जाकर करवाएं, वो काफ़ी बेहतर रहेगा। जब करवाना ही है तो क्यों ना अच्छे से करवाएं, ताकि अपने छोटे से नन्हे से जान को तकलीफ़ ना होने दें।
यह था पूरा प्रोसेस khatna का जो घर में करवाया जाता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप सबका एक सब्सक्राइब हमारा तहे दिल से आपका शुक्रिया। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं हर एक कमेंट पढ़ती हूँ और जल्द से जल्द आपके सवालों के जवाब देने की कोशिश भी करती हूँ। आप सब हमारे चैनल पे आए, इसके लिए आपका धन्यवाद।